है गाइस कैसे हैं आप लोग आम शौर कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो गाइस जो पिछले वीडियो के अंदर जो है मैं हमने यह जो जनरेट प्रेस की जो थीम थी उसको कुछ हद तक कस्टमाइज करा था और आज जो है और ज्यादा इसमें जो कैटेग्रीज जो है है वो किस तरह से डिफाइन करी जाती है और कैटेग्रीज का हम कहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं और कैसे इसका इस्तेमाल किया जाता है तो यह सारा जो है का आपको कैसे क्रियेट करना होता यह मैं आपको बताने वाला हूं तो लास्ट वीडियो के अंदर जो हमने कुछ यहा यहां पर categories जो हैं वो किस तरह से define करी जाती कोई आप देखते हैं यहां पर यहां पर डिफर्ट यहां पर ड़ा हुआ है और उसमें लिख्या रहा है अन categorized अब un categorized को categories में क्यों डाला जाता है यहां पर हम लिखेंगे टैक में के अंदर आपना भी important है ताकि जो है जब crawlers जो है वह जो भी search engine के crawlers है जो हमारी website पर आके visit करें तो जो है यहां पर सारे के सारी चीजन उनको बिल्कुल perfect मिले और हमारा जो कहीं नगहीं कोई भी blog post हमने जिस पर मेहनत करी है वो आगे जाके गूगल के number one page पे जो है ट्राफिक में आ सके तो इसके लिए जो है यहां पर डैश बोड पर जारा है और यहां पर जाकर आप दिखते हैं यहां पर पोस्ट है तो पोस्ट में जाकर आप दिखते हैं यहां पर लिखा हुआ भी आपको नई category create करनी है तो उसके लिए आपको यहां पर add new category पर जाना है और name के अंदर जो है आपको जो भी category लिखनी है से for example मुझे switches के लिए मुझे अलग डालना है तो मैंने यह switch का main tag डाल दिया इसका slug भी जो है मैं यहां पर लिख देता हूं switch switch right यहां पर लिखना चाहता हूं Network switch राइट तोसले है इसका को सब्सक्राइब कर यहां पर लिख सकते हैं और इसको सबसे पहले तो अपन एड़ कर लेते हैं तो यह स्विच जो है अब वह हमारा एड़ हो चुका है और यहीं पर अब आप देश तो यहां पर एक मैनिफट यह होगा कि अब स्विच के अंदर मैंने स्विच से रिलेटेड कितने जो है अब त मैं टेक्ट लिख देता हूं यहां पर जो भी आपको डिस्क्रिप्शन लिखने होते हैं वह डिस्क्रिप्शन आपको डालना चाहिए क्योंकि यह भी आपका जो कहीं न कहीं काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है तो यह आगे चलके जब SEO को कवर करेंगे तब मैं आप पर क्लिक करके यहां पर पेरेंट केटेगरी में मुझे यहां पर टेक्स आजए सलेक्ट करना और अपडेट कर देना है तो यह मेरा अपडेट हो कि वापस बैक्टू करते तो जैसे अब ही टेक हो गया टेक के बाद यहां पे सुच के आशामने एक लाइन आगी और यहां स्विच लिख इसी तरह से सबस्क्राइब करें एया पर यहां पब तो कि में यहां पर लिख देता हूं और इसका भी पैरिंट है वह यहां पर ही रहेगा और यहां पर मैं इसको भी आल करेता हूं यह भी एड हो गया अब इसके बाद यहां पर और क्या है मेरे पास यहां पर टोपोलोजी है तो मैं यहां पर लिख देता हूं टोपोलोजी मैं यहां पर लिख दी और इसी को मैं यहां पर इस लग में भी लिख देता हूं टोपोलोजी और इसका भी जो है पैरेंट जो है व जो इसको edit करते हैं। तो एड़ेट पे click करके जब यह post पूरा हमारा open हुजएगा तो अभी अगर είघ याँ दिखांगे पर क्या निखिए तो यहां पर देखांगी क्या रिख लिख रहा है। तो ये Tiny में भी होना चाहिए और Tech के अंदर के अंदर हुना चाहिए अंग ऑढ़री से हम इसको हटाना चाहते हैं इस तरह से हम पूरा का पूरा क्येट्गराइज करेंगे, तो जितनी भी हमारे यहां पे menu sections हैं, उनके according हम ने यहां पे categories डिजाइन करनी होती हैं, तो अभी हम अर पास और भी categories बाकी हैं, तो मैं फटा-फटा आपके साथ ही create कर लेता हूँ, तो वापस category में चलते हैं, और यहां पर मैं जाकर blog का डालना है, तो मैं यहां पे डाल देता हूँ blog, और इसको भी वापस से यहां पे blog लिख देता हूँ, और इसका parent कुछ नहीं होगा, यह सिधा खुदी parent रहेगा, इसके बाद affiliate डालना है, तो मैं यहां पे लिख देता हूँ, affiliate और इसी को मैं copy करके, इस लग के अंदर भी डाल देता हूँ, और इसका भी parent कुछ नहीं होगा, यह खुदी parent होगा, यह भी create कर देता हूँ, फाइनली हम यहां पर digital में डाल देते हैं, इसी के अंदर मैं डिजिटल मार्केटिंग, यह पिर सरफ digital रख देते हैं, इसके अंदर अलग रख कैटिगरी अगर हमने create करनी है, तो वो हम यहां पर create कर सकते हैं, तो यह हमने यहां पर लिख दिया, डिजिटल के अंदर, तो डिजिटल के अंदर, तो सेवर और डिजिटल के अंदर यहां पे एक तो डिजिटल अ मार्केटिंग का जो है डीटेल डालना चाहता हूं तो यहां पे में इसको क्ञाitन ग्रभ रहेगा और यह मेंने पेस्ट कर दिया तो इसी तरह से हम पूरा का पूरे categories जितनी भी हमें चाहिए हैं, वो categories हम यहाँ पर डालते हैं, तो जो मैंने modify करके डाला था, तो आप देशते हैं यहाँ पे switch tech के अंदर भी एक post लिस्टेड है, और switch category के अंदर भी यहाँ पर एक post लिस्टेड है, भले ही वो एक post है, लेकि पर search का option जो है, आप अपने according देना चाहते हैं, दे सकते हैं, नहीं देना चाहते हैं, आप हटा सकते हैं उसको, तो यह जो है हमारा पूरा का पूरा categories जो है, किस तरह से create करी जाती है, wordpress के अंदर, और यह मैंने आपको आज पूरा practically दिखाया, तो आगे जो है, आने वाले sections आगे देन वाले videos के अंदर जो है, मैं आप लोगों को, और इसके अंदर जो है, यह sidebar किस तरह से पूरा set करते हैं, यह footer section जो है, यह जो wizards है, इनको हम पूरा complete कैसे setup करेंगे, वो मैं आपको पूरा complete दिखाऊंगा, और साथी साथ फिर blog post करने के बाद हमने उसको SEO कैसे क सब्सक्राइब करते हैं, साथी साथ बेल का इकल नबादे ताकि आने वाले video के notification जो है आप तक पहुंच पाएं, so guys, I hope कि आपको यह video जो है completely अच्छा लगा होगा, तो like, share and subscribe जरूर करके जाएं